धर्म दी पहली साधना सुनन ते खड़िये, सुनन सुनिये, मनिये, मन की इताब इन्नों उपनिष्थां दे रिशी इंज केंदने सुत्वा धर्मंग विजानाती सर्वन करने से ही धर्म की प्राप्ती है इंज केंदेन सुनना मूल है धन गुरु नानिक देव जी महाराज नो इस देते चार पोड़ियां उचारन करने आपने सुनिये, सिद्ध, पीर, सुननात किसे ने सुनया, सुनया या मन लेया, सिद्ध बन गया नात बन गया सुनिये, सिद्ध, पीर, सुननात कोई पीर बन गया, कोई संत बन गया सुनंदी इतनी वड़ी मेंमा इक पोड़ी नहीं, चार और हर पोड़ी दिछ नमे तो नमे रूप दितने सुनिये इसर बर्मा इंद, सुनिये मौकसलाहनमन सुन सुन के कोई ब्रम्य जैसा विदवान बने, सुन सुन के ही कोई सतो गुणी विष्णू बने सुन सुन के ही कोई भोला शंकर बने, शिवजी बने सारी ए उच पद्विया धरम दिया सुनंते खडियान सुनिये सत संतोख गयान किसे ने सुने है, मन ले है, वही सत बने है, वह चाचरन बन गया है वही संतोख बन गया है, वही सबर बन गया है उस सुनन ने इतना पवित्तर कर दिता है के अठाट तीरतिस्तों कुरवान कीते जा सकते हैं सदके कीते जा सकते हैं फिर चोथी जी के दिने सुनिये सरा गुना केगा सुनिये सेख पीर पाथशा सुनिये अंधे पावेरा सुने हाथो वे असगाव इन तरे जानवाला सागर जेनु अभूर करना बड़ा आउक है एक हाथ जैसा रह जानदे सुननना बाव सागर तो पार हो जानदे सारे पाप मिट जानदे सारे दुख मिट जानदे ने सदीवी अनंधी प्राप्ति जान दियên नानिक भगता सदा विगास सुनिये दुख पाप का नस केडा सुने आँया जिननु मन ले मैं हुन फिर दो रावाते अगे चला जो भोजन असी छक दे है उस दा जेड़ा भाग साड़े सरीर दिछ रह जानदा है ओही सरीर दा हिस्सा बनदा है खून बनके मास बनके चर्बी बनके हड़ियां बनके इंद्रियां दी शक्ती बनके शरीर दा विकास, शरीर दी होंद, भोजन दी होंद है भोजन दा विकास है जो असी सुन दे हैं, पढ़ दे हैं मन मन लेंदा है जे सुनू ओही साड़े मन दा हिस्सा बनदा है ओही साड़े मन दा रूप बनदा है सुने आगर मने आए तो इसे दो हो जाएगा सुने आगर मने आए तो संतोखी हो जाएगा सुने आगर मने आए तो इगैनी हो जाएगा सुने आगर मने आए तो इदे सारे दुख ते पाप ना सुझाणगे और सदीवी अनंदी प्राप्ती हो जाएगे सुनन वास्ते कबूल करना पैगा मैं कुछ नहीं जानना चांदा और मैं सुनना चांदा जानना चांदा इस वास्ते बड़ा निर्मान शबत दिता गुरुनानिक ने सिख सिख तो मुराद की मैं सिखना है मैं नहीं जानता कुछ भी नहीं जानता इस तों ज्यादा निर्मान शब्द होर कोई नहीं है मैं कुछ भी नहीं जानता कुछ भी नहीं जानता जानना जानना सिखना जानना और ए भाव मर्दे दम तक बने आ रहे क्योंकि जीवन बड़ा छोटा है जानन नो बहुत कुछ है बहुत कुछ है अगर गौर नाल देखी है धन गुरु गरंट साव जी दी सारी बाणी अगम्मे सागर मनुखनु बड़े मुश्किल नाल के दे दो चार शब्दां दी जीवन भर दिछ के दे समझ आ जायते आ जाए फिर दस्म गरंट है भाई गुरुदास जीदियां वारान है बबंजा कवियांदियां रचनावान है कवी संपोग सिंग जीदा गुरु परताब सूरज गरंट है इतना वड़ा खजाना है एती कोई खोले पेउदा देका खोल डिटा खजाना तामे रेमन बयान दाना नहीं खोले है बहुत कुछ है स्याने अनभवी पुर्ष केंदिन कोई भी मनुक जिस मजब दिच पैदा होय है अपने धरम दे सारे ग्रंथां दा अधेन नहीं कर सकदा नहीं कर सकदा बहुत कुछ है बड़ा पसा रहा है बहुत वड़ा पसा रहा है तो मेर्ज करें इस वासे सद्गुर्ण ने निर्मान शबद दे दिता सिख तू सिखन है सिखन दा भाव लेके या मैं सिखन है और सिखन लेटे सुनना है पहले सुनना है सरोता बनना है सुनना है सुनिये इस सवस्ते सिख तो ज्यादा निर्मान अवस्ता होर कोई ने हंकारी सिख होई नहीं सकदा जिड़े दावा करदे मैं सब कुछ जानना है पता है मैंनो की है गुर्मत मैं जानना ये कुछ भी होवे कम से कम सिख नहीं है सिख जो मरदे दम तक ए भावना रखे मैं सिखन और मैं कुछ नहीं जानन की जानना बहुत कुछ है सिखनना बहुत कुछ है जीवन बहुत चोट है बहुत चोट है इस सोष्ते क्योंके किसे युग जेच काम परदान होंद है किसे दिच लोग परधान होंदा है इस युग दिच हंकार परधाने साहिब केंदने हूं मैं रोग मानक को दीना यह परधान है बड़ा परधान है आहं मैं हाँ दूजा नहीं है तो हंकारी सिख नहीं हो सकदा पामे सिख दिखाई देंदा शिख नहीं है, शिख दाते मतलबे मैं सिखना जानना, मैंनो कुछ नहीं आँदा, मैं कुछ नहीं जानना, कम से कम हे प्रभू में तेरे बारे कुछ भी नहीं जानना, कम से कम हे गुरू में तेरे बारे कुछ भी नहीं जानना, मैं जानना, मैं सिखना जानना, इतना गहरा भ हाव हो वे तो सिख भी लेगा बड़ा निर्मान शबत है